बस थोड़े से गेहूं के आटे से आज हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम फ्लफ़ी रसगुल्ले बनाएंगे। ये देखिए, देखने में एकदम बाज़ार जैसे लग रहे हैं। तो चलिए इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसका डो लगाते हैं। एक मिक्सिंग बाउल के अंदर मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे milk powder लिया है। और इसको एकदम फ्लफ़ी बनाने के लिए इसके अंदर बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। उसके बाद में इसको सॉफ्ट करने के लिए इसके अंदर देसी घी ऐड करेंगे। और इन सबको ऐड करने के बाद में अब इसको बहुत अच्छी तरह से हाथ की मदद से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद में अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सा दूध डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा सा हमें बैचेस के अंदर इसके अंदर दूध डालना है, एक साथ इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। और इसको हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करके और इसका एकदम सॉफ्ट डो लगा लेना है। डो हमारा बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। जब तक हमारा जो डो है वो रेस्ट पर है, हम अपनी चाशनी की तैयारी कर लेते हैं। हमें इसकी सिंपली एकदम जो हम नॉर्मल चाशनी बनाते हैं वैसी चाशनी बना लेनी है। पैन के अंदर मैंने पानी गर्म करने लग दिया है। जैसे पानी गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम शुगर डाल देंगे, चीनी, और चीनी के साथ साथ में इसके अंदर हम इलायची पाउडर या फिर इलायची ऐड कर देंगे। और इसको हमें अच्छी तरह से पका के इसकी सिंपल जैसे नॉर्मल हम चाशनी बनाते हैं वैसे इसकी चाशनी बना लेंगे। चाशनी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसको साइड पे रख देंगे और अब हम अपने डो की तरफ चलते हैं। डो हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर से छोटी सी लोई लेके और इसके जो है रसगुल्ले बना लेंगे गोल गोल। इसको हमें बहुत अच्छी तरह से गोल करना है, नहीं तो जो रसगुल्ले हैं उनको फ्राई करते टाइम वो तेल के अंदर खुल सकते हैं। तो इसको हमें बहुत अच्छी तरह से, और अगर आपका जो डो है वो अगर हार्ड हो चुका है तो इसके अंदर थोड़ा सा और दूध डाल के और इसको हमें सॉफ्ट कर लेना है। इस तरह से मैंने सारे रसगुल्ले बना लिए हैं। अब हम इनको फ्राई करने चलते हैं। फ्राई करने के लिए कढ़ाई के अंदर तेल गरम कर लिया है और एकदम लो फ्लेम पे हमारा जो गैस है उसको कर दिया है। और उसके बाद इसके अंदर <clears throat> रसगुल्ले ऐड करके और चम्मच चलाते हुए हमें इसको अच्छी तरह से लो फ्लेम पे लगभग दस मिनट या आठ मिनट के लिए फ्राई कर लेना है।
लगभग दस मिनट के बाद में हमारे जो रसगुल्ले के बॉल्स हैं वो बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। आप चाहो तो इसको और डार्क कलर में फ्राई कर सकते हो। उसके बाद हम इसको चाशनी के अंदर ऐड कर देंगे और इसको चार घंटे के लिए चाशनी के अंदर ही छोड़ देना है। चार घंटे के बाद में रसगुल्लों ने बहुत अच्छी तरह से चाशनी पी ली है और ये थोड़े से फ्लफ़ी भी हो चुके हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।